Hi everyone, welcome back to my channel. This is Nisha और हम पढ़ रहे हैं NCERT History class 8 का Chapter 5। तो Chapter 5 की ये शुरुआत है और ये 1857 का क्रांति है। तो हमें याद रखना है कि 1857 की जो क्रांति थी वो इतिहास में कितना ज़्यादा महत्व रखती है। हर अगर आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे वो चाहे वो स्कूल का एग्ज़ाम हो या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, उसमें इससे क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो ये हमें जानना है। और इसके प्रीवियस जितने सारे चैप्टर थे ना, उसका इसमें पूरा पूरा निचोड़ है, ठीक है ना। तो अगर आपने उसको स्किप किया तो प्लीज़ जाके देखिए, जिससे आपका एक बेस बनेगा। ओके, इसीलिए कहा जाता है NCERT पढ़ने के लिए, जिससे हमारा बेस बने। तो ये चित्र जो आपको दिखाई जा रही है वो क्या है, तो सिपाही और किसान विद्रोह के लिए ताकत जुटाते हुए। तो यहाँ ताकत जुटा रहे हैं, मतलब एकजुट हो रहे हैं किसी विद्रोह को करने के लिए। वो कौन सा विद्रोह था, तो 1857 उत्तर भारत के मैदानों में फैल गया। तो ये उत्तर भारत के मैदानों का सीन है जो पिक्चर को दिखाया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, नीतियाँ और लोग। तो देखिए, हमने देखा पिछले जितने सारे चैप्टर्स में हमने क्या देखा कि हर कोई कंपनी से, अंग्रेजों से प्रताड़ित था, परेशान था, चाहे वो राजा हो, चाहे वो रानी हो, चाहे वो किसान हो, चाहे वो ज़मींदार, आदिवासी, सिपाही, मतलब किसी को भी इन्होंने छोड़ा ही नहीं था। ईस्ट इंडिया कंपनी की नीतियाँ सबको मतलब बर्बाद करके रखी थी, सब परेशान थे। तो भैया आपको पता ही है ना, रावण जैसे रावण का पाप का घड़ा भरा था तो कैसे फूटा था, वैसे ही कंपनी की जो पाप का घड़ा था ना, जब वो भरा तो यही 1857 की क्रांति में पहली बार फूटा था। तब लगा, लगा लोगों को कि हाँ, हम भी आज़ादी का जो आह्वान कर सकते हैं, हम भी आज़ादी की पुकार कर सकते हैं और हम एक साथ होकर लड़ सकते हैं। तो यहाँ पर सिपाही भी थे, किसान भी थे जो बाद में सिपाही बन गए, और भी बहुत सारे लोग एकजुट होकर युद्ध करते हैं। आप यह भी देख चुके हैं कि नीतियाँ और कार्रवाई ये जनता के हित में नहीं थी। और हमने जितना देखा तो किसी भी जनता, एक जनता आप बता दीजिए जिसके हित में इन्होंने कोई भी जो स्कीम निकाली हो या नियम निकाले हो, नीतियाँ निकाली हो, और ना ही उनके भावनाओं को कोई रिस्पेक्ट मिला, नहीं। तो उन्होंने हमेशा अपना ही फ़ायदा देखा और अपनी ही भावनाओं को तवज्जो दी। तो नवाबों की छिनती सत्ता, तो कहानी शुरू होती है नवाबों की छिनती सत्ता से। जब हम फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट करते तो वहीं पर हम देखते हैं, फर्स्ट या सेकंड चैप्टर में हम देखते हैं कि किस तरीके से नवाब जो थे वो अंग्रेजों के जाल में फंसते जा रहे थे। पहले पहले तो इन्होंने बहुत चिकनी चुपड़ी बातें की, क्योंकि भैया काम लेना था ना, और जैसे ही इनका काम चला गया, सारी पावर्स इनके हाथों में आ गई, फिर वो अपना रंग दिखाने लगे। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं और इसको प्लीज़ कहानी की तरह पढ़ें, ना कि एक सब्जेक्ट की तरह, तो मज़ा नहीं आएगा। मज़ा करना है पढ़ाई के साथ साथ। ओके, अठारहवीं सदी के जो लगभग बीच का जो समय था, उस समय क्या हो रहा था, राजा और जो नवाब थे, ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ नवाबों की, मुस्लिम जो कि, किंग थे उनकी बात ही नहीं हो रही है, यहाँ पर राजाओं की भी बात हो रही है। जो रजवाड़े थे या फिर जो राजस्थान में थे उनके उनके साथ भी ये चीज़ें हो रही थी। सबकी ताकतें छीनने लगी थी और छीन के कहाँ जा रही थी, तो अंग्रेज़ों के पास कंपनी अपने हाथों में धीरे धीरे ताकत ले रही थी। ठीक है, सत्ता ख़त्म हुआ, सम्मान ख़त्म हुआ, दोनों चीज़ें ख़त्म हो गई। जब इस सत्ता न, ना, ना रहे और सम्मान ना रहे तो वो राजा भाई किसी बात का, क्या क्या ही बात का वो राजा रह गया। तो बस नाम के लिए राजा रह गया था। बहुत सारे दरबारों में क्या हो गया तो रेजिडेंट तैनात हो गए। आपको याद होगा तो चैप्टर टू में हमने पढ़ा था कि रेजिडेंट अर्थात मतलब किसी भी राज राज वहाँ रा, राजा के दरबार में रेजिडेंट होता था जो यह देखता था कि सारी चीज़ें सिस्टम से चल रही हैं और कुछ ऐसा स्टेप तो नहीं उठाया जा रहा है जो कंपनी के लिए खतरनाक हो। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, ये जाल बिछाने लगे और हमारे आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने लगे, जो किसी किसी नवाबों को और राजाओं को ये चीज़ समझ में आने लगी, थोड़ी देर से या थोड़ी जल्दी। उनकी सेनाओं को भंग कर दिया और रेजिडेंट जो तैनात किए गए थे, जिसके वजह से क्या होता, रेजिडेंटों की संख्या हर जगह बढ़ रही थी और जो नॉर्मल सैनिक थे, सेना थे, वो भंग हो रही थी। आपका, आपको ये जब आप पढ़ोगे तो आपको रिलेट करना होगा किससे, तो सब्सिडरी अलायंसेस, जो सहायक संधि होती थी। सहायक संधि में क्या होता था, आप अपना कोई सैनिक नहीं रख सकते हो, आपको अंग्रेजी जो रेजिडेंट होते थे उनको रखना पड़ेगा और आ, क्या होगा, कोई भी काम अगर करना होगा, परमिशन लेना होगा तो इनके थ्रू लेना पड़ेगा। जब भी अगर आ, रियासत या किसी को भी उनकी ज़रूरत होगी, राजा को उनकी ज़रूरत होगी, तो अंग्रेज जो होंगे फुल प्रोटेक्शन करेंगे। तो यही होती थी संधि, जो मजबूरन आड़े टेढ़े भाव में लेना ही पड़ता था राजाओं को। इस तरीके से वो जाल बिछा देते थे। उनके राजस्व वसूली का अधिकार वह इलाके में एकाएक छीने जा रहे थे। तो एकाएक क्या हो रहा था, अंग्रेज़ों की जो राजस्व वसूली का जगह है वो बढ़ रहा था और राजाओं का या नवाबों का छीन रहा था। बहुत सारे स्थानीय शासकों शासक अपने हितों की रक्षा के लिए कंपनी के साथ बातचीत भी करते थे। उदाहरण में जैसे अब हम देखेंगे उदाहरण में किसका, तो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, जिनके बारे में आपने सुना होगा। जब भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नाम लेते तो सामने हमारे कौन होती है, लक्ष्मीबाई, जो खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। तो उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ आवाज़ उठाई क्योंकि उनका राज छीन रहा था। इनका इनका कहना था कि इनकी मृत्यु, पति की जो मृत्यु है उसके बाद गोद लिए हुए बेटे को आ, जा, सारी जायदाद या सारी चीज़ें मिलनी चाहिए, ठीक है, उनको ही राजा मानना चाहिए। लेकिन अंग्रेज़ बोल रहे थे नहीं, वो लोग एक ठो नया हथियार लेकर चले आए थे। कौन सा हथियार, हमने पढ़ा था। तो सब्सिडरी अलायंसेस के बाद, मतलब सहायक संधि के बाद और एक क्या चीज़ थी, तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ठीक है, तो विलय की नीति। तो इसके वजह से क्या हो रहा था, जिसका अपना कोई उत्तराधिकारी नहीं है, अपना कोई पुत्र नहीं है, वो राज जो है छीन जाएगी और चली जाएगी किसके पास, तो कंपनी के पास। तो आपको कॉन्सेप्ट ये समझ में आ रहा है, इस चीज़ बारीक चीज़ों को ध्यान रखें तभी आप कनेक्ट करके चल पाओगे, ठीक है। अब इसके अलावा और एक एग्जाम्पल, पेशवा के जो बाजीराव थे, बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहेब ने भी कंपनी को बोला कि अरे भाई आ, मतलब वो एक क्या थे तो मतलब माने हुए पुत्र थे, अडॉप्ट किए हुए पुत्र थे, तो उनको पिता का पेंशन मिलना चाहिए था उनके पिता की मृत्यु के बाद, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ठीक है, उनको यह अधिकार नहीं मिला क्योंकि वो अपने पुत्र नहीं थे। अपनी श्रेष्ठता और सैनिक ताकत, क्योंकि भैया नशे में चूर थे, इनके पास तो ताकत ही ताकत था, इनको तो सिर्फ कब्जा ही कब्जा करना था, तो ये सारी चीज़ों को उन्होंने ठुकरा दिया। तो कब तक ठुकराओगे, कोई थोड़ी ना चूड़ियाँ पहन के हम लोग बैठे हुए हैं। उन लोगों ने भी क्या किया तो विद्रोह किया। अब देखिए अवध के रियासत, अवध के रियासत आपको याद होगा कि उस पर कब्जा कर लिया अंग्रेजों ने और कहा कि अवध के जो राजा हैं वो लोग जो हैं वो सही से अपना शासन नहीं चला पा रहे, तो उनकी जनता की रक्षा के लिए कुछ नहीं भैया, ये सब दिखावा था बस, लेकिन जनता की रक्षा के लिए उन्होंने सारा कार्यभार अपने हाथों में ले लिया और सहायक संधि थोप दी, ऐसा उनका कहना था। और इस समय जो थे लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्रोधित हुए थे। गवर्नर जनरल डलहौजी ने ऐलान कर दिया कि रियासत का शासक ठीक से शासन नहीं कर रहा, जैसे कि ये बड़े अच्छे से शासन कर रहे थे, इन्होंने तो सुखी दे दिया था, सारी सुख तो हमें कंपनी के शासनकाल में ही मिल गई थी ना। तो देखिए कहानी जो शुरू होती है सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति से और अठारह सौ सत्तावन, ये जो सौ साल होते हैं ना, ये सौ सालों में जो अंग्रेज होते हैं वो पूरा निचोड़ लेते हैं भारत को और यहाँ के लोगों की पूरी मतलब हड्डी पसली एक कर देते हैं, कुछ बचा नहीं रहता, शोषण का हर एक चरम सीमा पार कर चुके रहते हैं। कंपनी ने मुगलों मुगलों के शासन को ख़त्म करने की पूरी योजना बना ली। अब कितने दिन तक वो शासन में रखने देंगे, क्योंकि सारा काम ये कर रहे थे, सारी चीज़ें इनके अंडर में थी, तो बोले अब भैया अब हमको किसका डर है, अब हम हमको किसी का डर नहीं, अब आप लोग उतरो, अब गद्दी से उतरो, हम लोग बैठेंगे। तो क्या हुआ, कंपनी द्वारा जारी किए गए सिक्कों से मुगल बादशाहों का नाम हटा दिया गया, जो बहुत बड़ा स्टेप था। अगर आज भारत के नोट से गांधी जी का अगर पिक्चर हटा दिया जाए तो ये बहुत बड़ी चेंज होगी, मतलब उनकी जो उनका जो बलिदान है या उनकी जो कार्य है उसकी वैल्यू एकदम ख़त्म हो जाएगी, एक बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है ना। तो ये इन्होंने किया, इसका मतलब ये था कि भैया आपके दिन गए, अब हमारे दिन आने वाले हैं, ठीक है। अठारह सौ उनचास में गवर्नर जनरल डलहौजी ने ऐलान किया कि बहादुर शाह ज़फ़र के बाद, मृत्यु के बाद अब कोई उनका परिवार जो है वो ना तो लाल किले में रहेगा ना तो गद्दी पे बैठेगा, ठीक है। अब बस आप सिर्फ राजकुमार ही कहलाओगे और कुछ नहीं कहलाओगे, कुछ बादशाह वादशाह की गद्दी अब तुम्हें नहीं मिलने वाली, ऐसा उन्होंने कह दिया था। अठारह सौ छप्पन में गवर्नर जनरल कैनिंग के फैसले ने फैसला किया जो आखिरी मुगल बादशाह होगा वो कौन होगा? तो बहादुर शाह ज़फ़र। उनकी मृत्यु के बाद अब कोई वंशज नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम क्यों पढ़ रहे हैं, शुरू से पढ़े। जैसे देखिए, देखा आपने कि सब्सिडरी अलायंसेस पढ़ा हमने, सहायक संधि, फिर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में क्या-क्या चीज़ें हुई, आ, मतलब विलय की नीति, और उसके बाद ये जो ताकत छीनने वाली बात है, ये सारे कारण बने थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के। एक कोई स्टेप नहीं था, ये सौ सालों का जो भड़ास था ना लोगों का, वो निकला। किसान और सिपाही, अब देखते हैं किसान और सिपाहियों के साथ क्या-क्या हुआ। थोड़ा-थोड़ा ना आपको ग्लिम्स दिखाया जा रहा है, झलक दिखाई जा रही है, जिससे आप कनेक्ट कर पाओ, ठीक है। ये सारे चैप्टर्स प्रीवियस में सब सारी चीज़ें कंप्लीट की गई है, अगर स्किप हुआ है तो जाके ज़रूर से देखें। गांव में किसान और ज़मींदार भारी भरकम लगान और कर वसूली से बहुत ज़्यादा परेशान थे, क्योंकि ये तरीका जो था बहुत सख्त था। तो गांव के लोग क्या थे, जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा था कि ये परमानेंट सेटलमेंट, अस्थायी बंदोबस्त, फिर महलवाड़ी, फिर रैतवाड़ी, उसके बाद नील विद्रोह में किसानों की क्या अवस्था थी, हमने देखा ही प्रीवियस चैप्टर में। तो इसकी वजह से क्या हो रहा था, ये महाजनों से कर्जे ले रहे थे और महाजनों से कर्जे ना चुका पाने के कारण क्या हो रहा था कि इनकी जो पुरानी ज़मीन थी वो क्या हो जा रही थी, बिक जा रही थी, मतलब वो छीन लेते थे, तो इससे ज़मीन से हाथ धोना पड़ जाता था। उसके बाद हम देखेंगे सिपाहियों के बारे में। तो जैसे अभी हमने राजाओं के बारे में पढ़ा, फिर आम लोगों के बारे में पढ़ा, तो धीरे-धीरे ये चीज़ें ना सभी में फैलती गई और सभी में आक्रोश होते गया। और ये वही सिपाही थे जो किसानी से परेशान होकर, खेती से परेशान होकर सिपाही बने थे। तो चलिए उनके बारे में जानते हैं। तो वो अपने वेतन, भत्तों और सेवा शर्तों से बहुत ज़्यादा परेशान थे। कभी-कभी ऐसे शर्त रखे जाते थे जो उनके मर्यादा के खिलाफ, उनके धर्म के खिलाफ होता था। आगे भी बहुत पढ़ेंगे। और वेतन और भत्ते की बात हुई तो जैसे अंग्रेजी सैनिक है कोई, उसी ओहदे पे बैठा और भारतीय सैनिक है, तो उसका जो भत्ता होगा, पेमेंट होगा, वो बहुत कम मिलेगा। किसके मुकाबले? तो अंग्रेजी, अ, सिपाही के मुकाबले। तो इस तरीके से लोगों में परेशानी होगी, क्योंकि भाई ये जब हम काम उतना ही करेंगे तो हमें पैसे कम क्यों मिल रहे हैं ना। उन्हें लग, आ, आपको पता है कि बहुत सारे लोग थे उस ज़माने में जिन्हें लगता था कि समुद्र यात्रा करने से क्या होगा, उनका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। जब 1824 में सिपाहियों को कंपनी की ओर से लड़ने के लिए कहाँ भेजा गया, तो बर्मा भेजा जाने लगा। तो आदेश मिला तो वो उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम, ज़मीन के रास्ते में से जाने में हमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम समुद्र के रास्ते से नहीं जा सकते हैं। तो इसके वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा सरकार को गुस्सा आया और क-, सरकार ने नियम निकाला और उनको थोड़ा पनिश करने की कोशिश की। और उन्होंने कहा कि आ, क्योंकि यह मुद्दा अभी तक ख़त्म नहीं हुआ था तो 1856 में कानून, नया कानून आया और उस कानून में साफ-साफ था कि जो कंपनी की सेना में नौकरी करेगा उसे ज़रूरत पड़ने पर समुद्र को पार करना पड़ेगा। तो नियमें ऐसी थी जो उन्हें मजबूर कर दे रही थी उनके, आ, उनके मर्यादा, उनकी जो संस्कृति थी, उनके धर्म के खिलाफ जाने के लिए, जिससे बहुत सैनिकों को आघात पहुंच रहा था, क्योंकि वो तो जाने के लिए रेडी थे, वो रास्ते से भी जा सकते थे, लेकिन नहीं, उन्हें उन्होंने कहा कि समुद्र पार करना पड़ सकता है आगे भी, तो अब सोच लो भैया कि आपको काम करना है कि नहीं करना। अब काम नहीं करेगा तो इंसान भूखों मरेगा, तो भूखों तो नहीं ना मरेगा। तो सिपाही गांव के हालात से भी परेशान थे। बहुत सारे सिपाही खुद किसान थे, जैसा मैंने बताया था, वह परिवार गांव में छोड़कर लिहाजा किसान का गुस्सा बहुत ज़्यादा बढ़ गया। ठीक है, तो किसान का किसान का जो गुस्सा था वो सिपाही के रूप में भी फैला। ठीक है, तो इस तरीके से हमने एक एक जगह पर देखा किस तरीके से चीज़ें हुई। अब क्या हुआ कि क्रिश्चियनिटी कैसे फैली। जब अंग्रेज़ यहाँ पर आए तो उन्होंने सोचा हमारे धर्म का भी प्रचार होना चाहिए। तो क्या हुआ, अंग्रेज़ों को लगता था कि भारतीय समाज को सुधारना चाहिए। सौ साल में तो सुधारने वाली कोई ख़ास चीज़ें इन्होंने की नहीं, एक आध दो चीज़ें की हैं, तो वो इतनी बुरी चीज़ों के सामने बिल्कुल से फीकी है। तो चलिए जान लेते हैं थोड़ी बहुत जो अच्छी चीज़ें इन्होंने की थी। सती प्रथा को रोका था और विधवा विवाह को बढ़ावा दिया था। देखिए, ये मानना सच है कि वो कितने भी थे तो यूरोपीय जो थे वो मॉडर्न थे और भारतीय जो थे वो थोड़े पिछड़े थे। हमारा सोच जो था, हम थोड़ा अंधविश्वास को ज़्यादा मानते थे और थोड़ी कुरीतियाँ हमारे समाज में थी, लेकिन इनका इस, इस वजह से इनका अत्याचार करना जो है वो सही हो जाएगा, ये बिल्कुल से नहीं मान्य है। ठीक है, अंग्रेज भाषा की शिक्षा को जमकर प्रोत्साहन दिया। उन्होंने कहा कि अंग्रेजी आप लोगों को सीखना चाहिए, आप लोगों को मॉडर्न होना चाहिए, या फिर सरकारी गवर्नमेंट में जो काम करेगा उसको अंग्रेजी भाषा आनी चाहिए। 1830 के बाद कंपनी ने ईसाई मशीनरियों को खुलकर काम करने और यहाँ तक कि ज़मीन की संपत्ति जुटाने की भी छूट दी। मतलब देखिए, अगर आप ईसाई धर्म को अपना लेते हैं तो इनका कहना था कि आप अपनी संपत्ति पालोगे फिर से, ठीक है। और ये क्या बोलते हैं, ईसाई धर्म, जिसके वजह से ईसाई धर्म अपनाना बहुत ज़्यादा आसान हो गया, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें सुविधाएं मिलने लगी। अगर आप ईसाई धर्म अपनाते हो तो आपको आ, सरकारी नौकरी मिल जाएंगी, आ, आपको वेतन अच्छे मिलेंगे, आपकी जो ज़मीन छीनी गई है, मतलब सारी सुख सुविधाएं मिलेंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। इसके बाद भारतीयों को यकीन हो गया कि ये अंग्रेज़ जो है वो हमारे धर्म का नाश करके अपने धर्म को बढ़ावा दे रहे हैं, हमारे रीति रिवाज परंपरा को नष्ट कर रहे हैं। दूसरी तरफ ऐसे भारतीय भी थे जो मौजूदा सामाजिक व्यवस्था में बदलाव चाहते थे, क्योंकि इनके द्वारा भी जो समाज में, भले ही हमारे समाज में लाख कुरीतियाँ हों, भले ही हमारे समाज में लाख बुराइयाँ बुराइयाँ हों, हम पिछड़े हों, ये भी हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं था कि अंग्रेज़ जो थे वो आकर हमें पूरा मॉडर्न ही बना गए, तो ऐसा कुछ नहीं था। तो वो जो व्यवस्थाएं थी उसमें भी सुधार लाने के लिए बहुत सारे लोगों ने इस पर ये किया, जो हम चैप्टर अध्याय सात में पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब जानते हैं जनता की नज़र से कि जनता क्या है। अब यहाँ पर हमने एक एक करके देखा सिपाहियों के बारे में, किसानों के बारे में। अब पूरी जनता जो आम जनता थी वो क्या सोचती थी उसके बारे में देखते हैं। तो चौरासी नियमों की सूची, यहाँ पर चौरासी नियमों की सूची कुछ इस प्रकार है। महाराष्ट्र के गांव में ब्राह्मण विष्णु भट्ट गोडसे द्वारा लिखित पुस्तक माझा प्रस्ताव, याद रखिए क्वेश्चन आ सकता है, तो माझा प्रस्ताव से कुछ ये अंश लिखा गया है, ठीक है। तो क्या होता है कि विष्णु भट्ट और उनके चाचा मथुरा में आयोजित एक यज्ञ था जहाँ पर जा रहे थे वो भाग लेने के लिए, लेकिन विष्णु भट्ट लिखते हैं कि रास्ते में उन्हें सिपाही मिलते हैं और वो सिपाही कहते हैं कि यहाँ से लौट जाइए, तीन दिन बाद, तीन दिन के भीतर क्या होगा तो बहुत ही ज़्यादा कोहराम मच जाएगा। सिपाहियों ने जो कहा उनके शब्द यहाँ पर उन्होंने विस्तृत किया है। तो क्या है चलिए पढ़ लेते हैं। तो अंग्रेज सरकार ने हिंदू और मुस्लिम के धर्मों को नष्ट करने पे आमादा है। उन्होंने चौरासी नियमों की एक सूची बनाई और कलकत्ता के सारे राजा राजकुमारियों के सामने ऐलान किया। सिपाहियों ने बताया कि राजा ने नियमों को मानने से इनकार कर दिया, ठीक है, वो मानने के लिए तैयार ही नहीं थे और उन्होंने कहा कि अगर इसकी ऐलान होगा तो इसका घातक परिणाम हो सकता है। राजाओं ने कहा है कि अगर नियम लागू किए गए तो भारी उथल-पुथल होगी और वो लोग भारी गुस्सा में अपनी राजधानियों को लौट गए। तमाम बड़े लोग आयोज योजना बनाई और धर्म युद्ध के लिए तारीख भी तय कर ली गई है और मेरठ छावनी से गुप्त योजना तैयार करने के विभिन्न छावनियों में भेज दिया गया है। तो ये क्या था कि उस समय की परिस्थिति बताई गई। अब एक दूसरा पर्सपेक्टिव देखेंगे। चलिए यहाँ पर अंग्रेज़ों के बिहाफ में बातें की जाएगी कि अंग्रेज़ों के हिसाब से पक्ष में बातें की जाएंगी। सिंपल भाषा में आप ये समझिए। जल्दी ही हर टुकड़ी में उत्तेजना छा गई, मतलब हर गुटों में क्या हो गया तो उत्तेजना छा गई। और इसमें क्या हुआ तो ये एक चीज़ है वो हमें हम पढ़ते हैं। तो ये संस्मरण है किसका, तो सीताराम पांडे जी का। सीताराम पांडे जी जो थे वो 1812 में बंगाल नेटिव आर्मी के सिपाही के तौर पर भर्ती किए गए थे। 48 साल उन्होंने नौकरी की और 1860 में उनकी रिटायरमेंट हो गई। उन्होंने बगवा बगावत को दबाने के लिए किसका, अंग्रेज़ों का मदद किया। और रोचक बात यह है कि विद्रोहियों में उनके बेटे थे और उनके सामने ही, सीताराम के सामने ही उन उनके बेटे को मार डाला अंग्रेज़ों ने, ठीक है। इसके बाद भी क्या होता है कि जो अफसर होते हैं नारगेट नॉर्गेट, उन्हें संस्मरण लिखने के लिए प्रेरित कह, करते हैं। कहते हैं कि आप पूरी बातें लिखो जो हम लोग के तरफ से हो, चीज़ें क्या हुई थी, तो उन्हें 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 कहते हैं। तब सीताराम अठारह में अवधी भाषा में संस्मरण लिखते हैं और इसका नाम होता है सिपाही से सूबेदार तक। तो इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट नॉर्गेट ने किया, आ, इस अनुवाद किया, जिसे क्या कहा गया इंग्लिश में फ्रॉम सिपाही टू सूबेदार, ठीक है। तो इस नाम से प्रकाशित हुई। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि उन, उनका एक अंश पढ़ लेते हैं। मेरा मानना है कि जो अवध पर हुए कब्जे की वजह से सिपाही के, सिपाहियों के दिल में अविश्वास पैदा हो गया था सरकार के खिलाफ और वो इसी वजह से साजिश रचने लगे थे। अवध पे जो कब्ज़ा हुआ था वो किस वजह से हुआ था कि उनका कहना था कंपनी का कि यहाँ पर सहायक संधि के नाम पर उन्होंने किया था कि जो नवाब है वो अपनी सत्ता को सही से संभाल नहीं पा रहे, इस वजह से हम सत्ता संभालेंगे, जिससे लोग बहुत ज़्यादा क्रोधित हो गए थे। अवध के नवाब और दिल्ली के जो बादशाह थे ये उन्होंने अपने लोगों को भेजा और जिससे वह सेना की नब्ज़ को जान सके, ठीक है। उन्होंने सिपाहियों के जो और भी ज़्यादा भड़काया, हवा दिया उनके क्रोध को। सिपाहियों को बताया कि विदेशी किस प्रकार बादशाह के साथ धोखा किया उन्होंने। उन्होंने हज़ार झूठ गढ़ डाले और सिपाहियों को अपने मालिक अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है कंपनी के खिलाफ भड़काया, उकसाया, ठीक है। दिल्ली बादशाह, दिल्ली में बादशाह के दरबार गद्दी पर बैठ जा सके, इसी वजह से ऐसा किया गया था, ठीक है। इनका सीताराम जी का ये पर्सपेक्टिव है, ये अंग्रेज़ों के सपोर्ट में बोल रहे थे। उनकी दलीलें थी कि अगर सिपाही मिलकर काम करे, इन सुझावों पर अमल करे तो सेना ऐसा कर सकती थी, ठीक है। तो इनका कहना था कि सेना आराम से ये चीज़ें कर सकती थी, सुझाव पे बातचीत कर सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। और क्या होता है तो विद्रोह होता है। मेरठ में विद्रोह, विद्रोही सिपाही अफसरों पर हमला करते हैं और उनके घरों में घुसकर इमारतों को आग लगा देते हैं, जो ये दृश्य आपको दिखाया गया है। आगे बढ़ते हैं तो क्या चीज़ें होती हैं कि इसी समय हर एक रेजिमेंट में नए राइफल आए रहते हैं। तो नए राइफल को अलग तरीके से चलाया जाता है, तो इसे छावनियों में भेजा जाता है और इसकी ट्रेनिंग दी जाती है कि किस प्रकार चलाया जाता है। तो उसी समय एक खबर फैल जाती है, क्या चीज़, तो इसका इस्तेमाल कहा गया कि राइफलों में जो कारतूस का इस्तेमाल किया जा रहा है वो गाय और सुअर की चर्बी चढ़ाया गया लेप है और इसको खोलने के लिए क्या होता है, मुँह का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से सब हिंदू और मुस्लिम जो है वो दोनों के धर्म भ्रष्ट होंगे। इस वजह से ये जो था और भी ज़्यादा धर्म से रिलेटेड हो गया और लोग भड़क गए और उन्होंने मना कर दिया ये चीज़ करने से। दूसरे लोगों को लिखा कर और यह खबर भेजने लगे कि जल्दी ही, ही हर एक रेजिमेंट में उत्तेजना का माहौल बन गया। और ये खबर जैसे ही फैला तो माहौल क्या हो गया, उत्तेजना का, सब क्रोधित हो गया। चालीस साल की नौकरी में सरकार ने उनके महज के चोट पहुंचाने के लिए कभी नहीं किया था। लेकिन जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया था कि अवध पर कब्जे के कारण सिपाही पहले से ही गुस्से में थे, अवध की वजह से गुस्से में थे और स्वार्थी लोगों के, लोगों ने फ़ौरन कहानियाँ गढ़ दी। और इनका कहना था कि जो अपने गद्दी संभालने के लिए क्या कर रहे थे, तो लोगों को और भी ज़्यादा धर्म के नाम पर भड़का दिए, जिससे सब कोई कंपनी के खिलाफ हो जाए। सबको ईसाई बनाना चाहते थे और ये भी भड़का दिए कि ईसाई बनाना चाहते थे। तो अंग्रेज़ सही में ये मशीनरी तो लाए थे और उसके बाद उसका प्रचार भी कर रहे थे अपने धर्मों का, इसलिए उन्होंने ऐसे कारतूस तैयार किए ताकि इस्तेमाल करने से मुसलमान और हिंदुओं के हिंदुओं के दोनों के धर्म जो है नष्ट हो जाए और वो उसके बाद ईसाई में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से ये आ, जो अफवाह थी वो उड़ी। कर्नल साहब का मानना है कि यह बेचैनी जो उन्हें ये भी साफ दिखाई दे रही थी, इस बार भी अपने आप ख़त्म हो जाएगी और उन्हें ये उन्होंने मुझे घर चले जाने की हिदायत दी। और उन्हें लगा कर्नल को कि ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी और मैं भी घर चल जाऊंगा, उसका हिदायत दिया। तो सीताराम पांडे द्वारा ये लिखा गया था, ठीक है। तो बस अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे सैनिक विद्रोह जन विद्रोह में कैसे बदल गया। तो अब ये एक सैनिक विद्रोह ना होकर एक जन का विद्रोह हो गया, लोगों का विद्रोह हो गया। तो आगे इस पार्ट में पढ़ेंगे। अभी के लिए thank you. I hope video आपको अच्छी लगी होगी। थोड़ी लेंदी हो गई है, क्या करें, चैप्टर बहुत लंबा है। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, अभी के लिए बाय बाय।